नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Hemraj में। तो दोस्तों, यदि आप ग्रेजुएट हो चुके हैं और किसी गवर्नमेंट जॉब की तलाश में हैं तो आपकी तलाश खत्म हुई। जी हां दोस्तों, IBPS clerk की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जो 5831 पदों की भर्ती के लिए निकाला गया है। तो दोस्तों, यदि आप IBPS clerk में परमानेंट जॉब पाना चाहते हैं तो आप इन पदों के लिए ज़रूर आवेदन करें। तो दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, हम इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इसके बारे में हम डिटेल से जान लेते हैं। तो दोस्तों, हम IBPS clerk की ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आ गए हैं। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, इसके जो फॉर्म हैं तो 12 जुलाई 2021 से भरना स्टार्ट हो जाएंगे और 1 अगस्त 2021 तक भरे जाएंगे। इसके जो प्री एग्जाम हैं तो 28 अगस्त, 29 अगस्त और 4 सितंबर को कंडक्ट कराए जाएंगे। अब हम एज की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर मिनिमम एज जो है तो 20 साल और मैक्सिमम 28 साल मांगी गई है। लेकिन यदि आप S C S T candidate हैं तो आपको 5 साल की एज में छूट दी जा रही है। ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको 3 साल की एज में छूट दी जा रही है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको 10 साल की एज में छूट दी जा रही है। अब हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो यदि आप ग्रेजुएट हो चुके हैं, यदि आप ग्रेजुएट हो चुके हैं तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपका रिजल्ट एक अगस्त, एक अगस्त तक आ जाता है या 1 अगस्त के पहले आ जाता है तो आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो आप इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब हम फीस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आप फीस देख सकते हैं कि यदि आप S C S T, P W D, ex serviceman candidate हैं तो आपकी फ़ीस यहाँ एक सौ पचहत्तर रुपये लगेगी और अदर कैंडिडेट जितने भी बचे हैं तो उनकी फ़ीस यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये लगेगी। ओके, हम सिलेबस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पास प्री का सिलेबस हम देख लेते हैं पहले। तो यहाँ पास पहला हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश लैंग्वेज का, क्वेश्चन रहेंगे तीस, तीस नंबर के, आपको 20 मिनट का समय दिया जाएगा। दूसरा सब्जेक्ट है न्यूमेरिकल एबिलिटी, 35 क्वेश्चन रहेंगे, 35 नंबर के, 20 मिनट आपको समय दिया जाएगा। रीजनिंग एबिलिटी तीसरा सब्जेक्ट है, क्वेश्चन रहेंगे 35 और 35 नंबर के यहाँ पास आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 20 मिनट का समय दिया जाएगा। टोटल क्वेश्चन यहाँ पास 100 रहेंगे, 100 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे और आपको 1 घंटे का समय दिया जाएगा। अब हम मेंस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पास जनरल फाइनेंशियल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन रहेंगे, 50 नंबर के, 35 मिनट आपको समय दिया जाएगा। जनरल इंग्लिश के 40 क्वेश्चन रहेंगे, 40 नंबर के, 35 मिनट आपको समय दिया जाएगा। Reasoning ability and computer aptitude के 50 क्वेश्चन रहेंगे, 60 नंबर के और 45 मिनट आपको समय दिया जाएगा। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के यहाँ पास 50 क्वेश्चन हैं, 50 नंबर के और 45 मिनट आपको समय दिया जा रहा है। 190 क्वेश्चन हैं, 200 नंबर के रहेंगे और 160 मिनट आपको टोटल दिया जाएगा मेंस में। ओके, तो ये सिलेबस रहा दोस्तों प्री और मेंस का। तो दोस्तों यदि कुछ क्वेश्चन आपको करना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।